नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Pariksha Plus पर। तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मैथ्स के previous year questions. Previous year में जो भी क्वेश्चन आया हुआ है वो मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। एक सेट में आपके थर्टी क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन मैं आपको दो वीडियोस में एक सेट कराने वाली हूँ, यानी कि एक एक वीडियो में मैं आपको पंद्रह क्वेश्चन कराऊंगी। क्लियर है आप सभी को? वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एग्जाम तक आपको सारे प्रीवियस ईयर लगाने ले, लगा लेने हैं, जिससे आपको सारी समझ, बेसिक समझ आ जाए कि आपको किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, हमारे यहाँ बैचेस चल रहे हैं। अगर आप सभी उसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप इन नंबर्स पे कॉल करके इंक्वायरी ले सकते हैं, ठीक है। आपको बहुत ही ऑप्टिमम फ़ीस में आप यहाँ पे एडमिशन दिलाए जाते हैं। बहुत ही अच्छा कंटेंट और वीडियोस प्रोवाइड कराने की कोशिश की जाती है। इसके बिहाफ पर मैं बात करूँ तो अब हम लोग बात करेंगे क्वेश्चंस की। क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करते हैं बिना टाइम को गवाए हुए। तो पहला क्वेश्चन है हमारा कि यदि चार आठ दो हज़ार सत्रह को शुक्रवार है तो इकसठ दिनों के बाद क्या दिन होगा? क्लियर है आप सभी को? इन्होंने पूछा है कि भाई एक दो हज़ार सत्रह में चार तारीख चार तारीख को शुक्रवार है तो फिर हमारा इकसठ दिनों के बाद क्या दिन होगा? ये कैलेंडर का क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पे आपसे ये मैथ्स में पूछ दिया गया है, ठीक है। इसको सॉल्व करने की मैं आपको ट्रिक बताती हूँ। देखिए फ्राइडे है, ठीक है। अब इकसठ दिन जो दिए हैं, सबसे पहले हम लोग क्या निकालते हैं, ऑड डेज निकालते हैं। ऑड डेज कैसे निकाले जाते हैं? जो भी आपको डेज दिए रहते हैं उसमें आप सात का भाग देते हैं। सात का भाग देने पर जितने दिन बचते हैं वही हमारे ऑड डेज कहलाते हैं। सात का भाग देने पर टोटल डेज कितने कट जाएंगे? सात अट्ठे छप्पन। छप्पन बार तो सात हमारा क्लियर कट जाएगा, लेकिन छप्पन के बाद हमारी चीज़ें बच जाएंगी। छप्पन चार साठ और एक इकसठ, यानी कि पाँच दिन हमारे बच जाएंगे जो कि ऑड डेज होंगे, ठीक। अब शुक्रवार के बाद जो पाँच दिन होंगे, पाँच दिन के बाद का दिन जो होगा हमारा, वो होगा हमारा क्या आंसर। अब शुक्रवार तो हमारा ये हो गया, ठीक है। शुक्रवार के बाद अगर हम लोग काउंट करें तो क्या रहेगा? शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार और बुधवार। बुधवार तक तो हमारे पाँच दिन हो गए, लेकिन बुधवार के बाद का जो दिन होगा हमारा वही हमारा आंसर होगा, क्योंकि इकसठ दिनों के बाद क्या दिन पूछा है इन्होंने, तो बुधवार के बाद क्या होता है आपका गुरुवार। गुरुवार यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है आपका कि ज्योमेट्री का आपका सवाल है, बहुत ही सिंपल सवाल है, देख के डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ए बी और सी डी दो समांतर रेखाएं हैं, ठीक है। आपको y degree minus x degree का मान बताना है। क्लियर है आप सभी को? इसमें आपका संगत कोण का फॉर्मूला लगना है, कोई कठिन बात नहीं है, इसको बहुत आसान तरीके से आपको बताती हूँ। देखिए ये वाला जो फॉर्मूला है आपका कोण है आपका वो दिया है 110 डिग्री। अब अगर हम बगल वाला देखें, ये वाला, तो कितना हो जाएगा, क्योंकि ए, एक सरल रेखा पे कोण 180 डिग्री का होता है तो 110 डिग्री वो हो गया, तो ये कितना बचेगा, 70 डिग्री बच गया। क्लियर है आप सभी को? अब ये वाला कोण हमारा 120 डिग्री है, अगर हम ये वाला कोण देखें तो कितना बचेगा, 180 में से 20 घटा दीजिए, 60 डिग्री बचेगा। देखिए अब संगत कोण क्या होते हैं। अब आपने ये छोटी सी आपने प्रॉपर्टी पढ़ी होगी कि दो समांतर रेखाओं पे अगर रेखाएं तिर्यक रेखा काटती है तो हमारा जो संगत कोण, ये सामने वाले कोण होते हैं वे इक्वल होते हैं, यानी कि y degree हमारी कितनी हो जाएगी 70, और यहाँ से ये जो आ, सामने x और 60 डिग्री आया है, x degree हमारी कितनी हो जाएगी 60, तो y minus x की वैल्यू कितनी हो जाएगी 10 डिग्री, 10 डिग्री यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? I hope आप सभी को ये बात क्लियर होगी। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि यदि तीन सौ नब्बे रुपये में एक वस्तु को बेचकर एक दुकानदार को बीस प्रतिशत का लाभ होता है तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। ठीक है भाई, हमारी हमारे पास कोई सामान है जो कि हमारे पास कोई सामान है जो कि हमें तीन सौ नब्बे रुपये में बेचना है, ठीक है, उस पर हमें कितने प्रतिशत का लाभ हो रहा है, बीस प्रतिशत का। लाभ का मतलब होता है कि आपको फ़ायदा हो रहा है, ठीक है। तो हमारी जो तीन सौ नब्बे होंगे वो आपके कितने रुपए के बराबर होंगे, मतलब कितने परसेंट के बराबर होंगे। एक तो हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ होती है, लेकिन हमें बीस प्रतिशत का उस पर लाभ हो रहा है, तो फिर एक सौ बीस प्रतिशत की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी, तीन सौ नब्बे। क्लियर है आप सभी को? यहाँ से एक प्रतिशत की निकाल लीजिए, तीन सौ नब्बे बटे एक सौ बीस, ठीक है, तो आपका कितना हो जाएगा गुणा सौ, चार तिया बारह और चार से पच्चीस हो जाएगा, तीन से तेरह हो जाएगा। अब पच्चीस गुणा तेरह की वैल्यू आपसे निकाल लीजिए, तेरह पच्चीस पैंसठ हासिल छः, तेरह दूनी छब्बीस, छः छः बारह बत्तीस, तीन सौ पच्चीस रुपये। तीन सौ पच्चीस रुपये ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ से क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं question number four. Question number four है आपका कि यदि किसी कस्बे की जनसंख्या साठ हजार से बढ़कर पैंसठ हजार हो गई तो जनसंख्या में वृद्धि प्रतिशत क्या होगा। देखो वृद्धि प्रतिशत आपसे पूछा है, पहले आपकी जनसंख्या कितनी थी साठ हजार, अब कितनी हो गई पैंसठ हजार, यानी कि आपकी जनसंख्या बढ़ी कितनी है, टोटल आपकी जनसंख्या पाँच हजार ही तो बढ़ी है, क्योंकि पहले आपकी थी साठ हजार, अब हो गई पैंसठ हजार, तो हमारी जनसंख्या बढ़ गई पाँच हजार। पहले कितनी हुआ करती थी साठ हजार, ठीक, क्लियर है? गुणा सौ, यही आपका आंसर होगा। तीन जीरो से तीन जीरो काट दो, एक जीरो से यहाँ एक जीरो काट दो, अब आपका हो जाएगा पचास बटे छः। ठीक है, पचास बटे छः, पचास बटे छः यानी कि पच्चीस बटे तीन, पच्चीस बटे तीन यानी कि आठ तिरका चौबीस और एक पच्चीस बटे तीन, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है आप सभी को? कैसे निकालते हैं? सबसे पहले आप डिफरेंस देख लीजिए कि कितना कोई चीज़ बढ़ गई है। तो जनसंख्या हमारी पाँच हज़ार बढ़ी। अब जो इनिशियल वैल्यू थी यानी कि पहले जितनी जनसंख्या थी उससे भाग दे के सौ का गुणा करके आंसर निकाल देंगे। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका कि चालीस व्यक्ति तीस दिन में दो सौ किलोग्राम भोजन खाते हैं और पाँच सौ किलोग्राम चावल का तीस व्यक्ति कितने दिनों में उपभोग करेंगे। अब यहाँ से कैसे क्वेश्चन करेंगे? आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, M one D one upon W one बराबर M two D two upon W two. ठीक है, चालीस व्यक्ति तीस दिन में, चालीस व्यक्ति तीस दिन में कितने किलोग्राम? दो सौ किलोग्राम। और आपके तीस व्यक्ति पाँच सौ किलोग्राम चावल कितने दिन में खाएंगे? एक्स दिन में पाँच सौ किलोग्राम। ठीक, तीस से तीस काट दो, दो जीरो से दो जीरो काट दो, दो से बीस हो जाएगा, बीस पच्चीस सौ, एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? सौ। सौ आपका ऑप्शन नंबर डी में यहाँ से है। ध्यान है आपको, क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका कि एक समचतुर्भुज में विकर्ण की लंबाई सोलह सेंटीमीटर है, बारह सेंटीमीटर है, सम चतुर्भुज की भुजा क्या होगी? अब देखो समचतुर्भुज क्या होता, यही तो होता है समचतुर्भुज। विकर्ण इन्होंने दिया है आठ सेंटीमीटर और सोलह सेंटीमीटर। भाई समचतुर्भुज जो होता है वो आपका विकर्ण ये इक्वल ही तो कटते हैं, ठीक, इतनी बात आपको पता होगी। जब ये इक्वल कटते हैं तो हमें पूरा विकर्ण कितना दिया है? जब हम एक मान लो भुजा निकालने के लिए हम इतनी आकृति ले ले रहे इसकी, ठीक, दूसरा बना ले रहे, ये लो हमारा समचतुर्भुज बन गया, ठीक। अब अगर हमारा इक्वल कटता है तो ये वाली जो हमारी वैल्यू होगी वो हमारी कितनी हो जाएगी? आठ। और दूसरा वाला विकर्ण था हमारा बारह, तो ये वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी? छः हो जाएगी, क्योंकि इक्वल करते हैं तो छः ये हो जाएगा, छः ये हो जाएगा, आठ ये, आठ ये। अब ये वाला निकालना है, अब आप सीधा पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। कर्ण का स्क्वायर निकालना है तो आठ का स्क्वायर प्लस सिक्स का स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा। तो चौंसठ प्लस छत्तीस बराबर सौ, सौ मतलब दस, दस सेंटीमीटर आपका आंसर हो जाएगा यहाँ से, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। सेवन में आपसे देखिए क्या पूछा गया है।
सेवन आपसे कह रहा है कि एक आकृति में पी ए क्यू बिंदु ए पर वृत्त की स्पर्श रेखा है। क्लियर है आप सभी को। ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, ठीक है। सी ए क्यू सत्तर डिग्री है, सी ए क्यू सत्तर डिग्री है, यानी कि ये वाला जो आपका कोण है वो आपका कितना दिया है, सत्तर डिग्री। ए बी सी का मान आपसे पूछा है, ठीक, ए बी सी यानी कि ये वाला आपसे पूछा है। देखिए अब सीधी सी बात आपको एक आ, क्या कहते हैं प्रॉपर्टी पता होगी कि यदि कोई स्पर्श रेखा है वृत्त में, ठीक है, और इस तरीके से कोई रेखा आके अगर इसको टच करती है तो ये वाला जो आपका कोण होता है, कौन सा, ये वाला जो कोण होता है, तो वृत्त के दूसरे साइड, मतलब कि इस रेखा के दूसरे साइड जो कोण बनता है उसके इक्वल होता है। यानी कि ये अगर सत्तर डिग्री है तो हमारा ये भी सत्तर डिग्री हो जाएगा। जब ये सत्तर डिग्री हो जाएगा तो देखो है क्या आखिरकार बात यह है कि ये हमारा है चक्रीय चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने के कोण होते हैं एक सौ अस्सी डिग्री योग होता है उनका। जब हमारा ये वाला सत्तर डिग्री आ गया है तो हमारा ये वाला कोण कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी माइनस सत्तर बराबर एक सौ दस डिग्री। क्लियर है आप सभी को, एक सौ दस डिग्री यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट है कि यदि आठ पेन का लागत मूल्य छः पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी कि आठ पेन का कॉस्ट प्राइस छः पेन के सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो लाभ प्रतिशत आपको निकालना है। अब C P upon S P निकाल लो यहाँ से, कितना आसान है, छः बटे आठ। अब देखो तो छः रुपये की चीज़ खरीद रहे हैं, आठ रुपये की बेच रहे हैं, यानी कि दो रुपये का फ़ायदा हो रहा है। सी पी हमारा कितना था, छः गुणा सौ, लाभ हम निकाल रहे हैं एक बटे तीन, सौ बटे तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट, तैंतीस सही एक बटे तीन आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन है। देखो कई बार आप मतलब बहुत सारे टीचर्स आपको फॉर्मूले से लगवाएंगे, फॉर्मूला इन सब में इतना प्रभावी नहीं रहता है। आप जिस तर, जिस ऐसे इस तरीके से अगर आप शॉर्ट ट्रिक से या फिर थोड़ा सा दिमाग लगा के लगाएंगे तो आपको चीज़ें आसान लगेंगी, ठीक है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि कौन सी परिमेय संख्या तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच नहीं आती है, ठीक है। तीन बटे पाँच की पहले तो हम वैल्यू निकाल लेंगे, तीन बटे पाँच की, तीन बटे पाँच बराबर पॉइंट सिक्स और चार बटे पाँच बराबर पॉइंट एट। इसके बीच में कौन सी ऐसी वैल्यू है जो नहीं आती है, ठीक है। उन्नीस बटे तीस की वैल्यू अगर हम निकालें तो कितनी आएगी, देखो पॉइंट लग जाएगा और यहाँ पे जीरो आ जाएगा, तीन छिंग अठारह, तीस सत्ते इक्कीस, यानी कि पॉइंट सिक्स, ये तो आएगी वैल्यू, तो हमारा ये ऑप्शन कट हो गया। तीन बटे दो है तो तीन छिंग अठारह पॉइंट सिक्स, ये भी हमारा कट हो गया क्योंकि पॉइंट सिक्स के आसपास वैल्यू आ रही है।
दस छिका साठ, ये भी कट हो जाएगा क्योंकि इसमें भी पॉइंट सिक्स के आसपास वैल्यू आ रही है, बचेगा एक ऑप्शन, ऑप्शन नंबर डी, ये वाला हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि सोलह बटे तीस की वैल्यू जो है वो आएगी आपकी पॉइंट फाइव के आसपास, जो कि इसके बीच में नहीं लाई कर रही है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन है आपका कि तीन पेन, तीन पेन, दो पेंसिल और चार रबड़ बानवे रुपए के हैं। आठ पेंसिल और सोलह रबड़, आठ पेंसिल और सोलह रबड़ अड़सठ रुपए के हैं। अब भाई हमको दो पेंसिल और चार रबड़ चाहिए हैं, दो पेंसिल और चार रबड़, यानी कि अगर हम दो पेंसिल चाहिए तो हम चार से भाग दे दें पूरे इसमें, पूरे समीकरण में हम चार से भाग दे देंगे। तो दो पेंसिल प्लस चार चौको सोलह, चार रबड़ बराबर सोलह, यानी कि इतनी वैल्यू हमारी कितनी आ गई, सोलह आ गई। तो तीन पेंसिल, तीन पेंसिल इतना आपको पता होगा, तीन पेन, तीन पेन प्लस सोलह बराबर आपकी कितनी आ जाएगी, बानवे। तो तीन पेन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवेंटी फाइव, पचहत्तर दस पचासी और छः पाँच ग्यारह, छः पचहत्तर दस पचासी, तीन पेन और सोलह चौको चौंसठ, नहीं सत्रह चौको अड़सठ, अड़सठ था ना तो सत्रह यहाँ पे आएगा, ठीक। तो सत पचहत्तर सात पाँच बारह बानवे, बिल्कुल सही है। तो पेन की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, पच्चीस। एक पेन की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, पच्चीस। आपसे पूछी कितनी पेन की वैल्यू है, चौबीस पेन की वैल्यू पूछी है, एक पेन की थी आपकी पच्चीस, तो आप इसमें से निकाल लीजिए आंसर, पच्चीस चौको सौ हासिल दस, पच्चीस दूनी पचास दस साठ, यानी कि छः सौ आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दस सवाल आपके हो गए हैं, बाकी कर लेते हैं ग्यारहवां नंबर सवाल। ग्यारहवां नंबर आपसे पूछ रहा है कि एक त्रिभुज का निर्माण नहीं कर सकते हैं, कौन सी ऐसी क्या कहते हैं कंडीशन है जिसमें हम लोग एक त्रिभुज का निर्माण नहीं कर सकते हैं। दो कोण और एक भुजा दी गई हो, केवल तीन भुजाएं दी गई हो, केवल तीन कोण दिए गए हो, एक दो भुजा और एक शामिल कोण दिया गया हो। देखो गाइस, मैं आप सभी को क्लियर और डायरेक्ट बात बता दूं कि कोई भी त्रिभुज को बनाने के लिए अगर आपको एक भुजा नहीं दी गई है तो आप कभी भी त्रिभुज का निर्माण नहीं कर सकते हैं। इसलिए आपको ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा, क्योंकि सिर्फ केवल तीन कोण से आप त्रिभुज का निर्माण नहीं कर सकते हैं, ठीक है। बात कर लेते हैं question number twelve. Question number twelve है आपका कि आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई इतनी इतनी परसेंट बढ़ती है तो क्षेत्रफल में कितने गुना वृद्धि होगी। देखो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा नेट परसेंट चेंज का, x plus y plus minus x y upon hundred, ठीक। अब x हो गया आपका पचास, y हो गया आपका बीस, पचास दूनी सौ, सौ और दो जीरो और, और अपॉन हंड्रेड, हंड्रेड से दो जीरो कट जाएंगे, पचास दूनी सौ और एक जीरो, तीन ही ज़ीरो बनेंगे इसमें, दो हंड्रेड से आपके दो जीरो ये कट जाएंगे तो अस्सी परसेंट आपका ये आ जाएगा। ठीक, अस्सी परसेंट चेंज हुआ है मतलब बढ़ा है, पहले कितना आपका होगा एक सौ हंड्रेड परसेंट, तो अस्सी परसेंट और बढ़ गया, यानी कि अब टोटल है एक सौ अस्सी परसेंट। अब एक सौ अस्सी परसेंट की आप वैल्यू निकाल लो, एक सौ अस्सी बटे सौ, एक जीरो से एक जीरो और दो नीम अठारह, दो पंचे दस, पाँच एकम पाँच, चार नौ, एक सही चार बटे पाँच आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है आपका कि एक सामान्य मानव शरीर का तापमान सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड है, फ़ारेनहाइट पैमाने में यह तापमान कितना होगा? आप सभी को ये निकालना है, ठीक है। इसके लिए आपको एक छोटा सा फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। क्लियर है आप सभी को? फॉर्मूले में आपका क्या रहता है कि C minus zero upon five equals to F minus thirty two upon nine, ठीक है। अब C आपका क्या है, सेंटीग्रेड, यानी कि थर्टी सेवन में से जीरो घटाएंगे तो थर्टी सेवन अपॉन फाइव बराबर फ़ारेनहाइट पैमाने में आपसे तापमान पूछा है तो F minus thirty two upon nine. इतनी बात क्लियर है आप सभी को? ये आपको सॉल्व करना है। अब सॉल्व कैसे करेंगे, थर्टी सेवन इंटू नाइन कर देंगे और इधर पाँच से गुणा कर देंगे तो फाइव एफ, एक second, five F minus thirty two into five बराबर क्या था आपका थर्टी सेवन इंटू नाइन, ठीक है। फाइव एफ माइनस, अब पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ हो जाएगा आपका यहाँ पे, और ये हो जाएगा आपका नौ सत्ते तिरसठ, नौ तिया सत्ताईस और छः सात छः तेरह तैंतीस। फाइव एफ की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, ये आपका ऐड हो जाएगा तीन छः तीन नौ तीन और एक चार सौ तिरानवे। चार सौ तिरानवे में अब अगर पाँच की वैल्यू आप पाँच का भाग देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, फाइव एफ बराबर चार सौ तिरानवे था, एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी चार सौ तिरानवे बटे पाँच। अब पाँच पाँच निम पैंतालीस यानी कि चार, पाँच अट्ठे चालीस यानी कि पाँच छक्का तीस, नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स आपका आंसर है क्या, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है आप सभी को? थर्टीन का आपका बी सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन में आपसे पूछा गया है कि एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर नौ का स्क्वायर, ये वैल्यू आपको दी है पॉइंट वन वन और ये वाली वैल्यू का मान आपसे पूछा है। अब अगर हम लोग ध्यान से देखें तो इसमें और इसमें क्या डिफरेंस है। अगर हम पूरे समीकरण में से पॉइंट वन वन का स्क्वायर कॉमन ले लें तो हमारा दूसरे में क्या बचेगा, एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर डॉट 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 नौ का स्क्वायर, ठीक है। पॉइंट वन वन मतलब ग्यारह बटे सौ गुणा ग्यारह बटे सौ गुणा, अब इसकी वैल्यू हमें कितनी दी है दो सौ पचासी, सॉल्व कर लेंगे आंसर आ जाएगा।
क्लियर है आप सभी को? सॉल्व कैसे करेंगे? ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस गुणा दो सौ पचासी बटे सौ गुणा सौ था, एक दो तीन चार। अब आप इसको सॉल्व कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, सॉल्व करके आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। फिफ्टीन है आपका और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि एक साधारण ब्याज पर एक धनराशि दस साल में दोगुनी हो जाती है, कितने वर्षों में उसी दर पर यह तीन गुना हो जाएगी। ठीक है, देखो ये वाले सवाल बहुत आसान होते हैं क्योंकि इसका एक छोटा सा फॉर्मूला है जो आपको हमेशा याद रखना है। कुछ भी दिया होगा आपको, आप उससे निकाल सकते हैं। अब फॉर्मूला आपका क्या रहेगा, N one minus one upon T one बराबर N two minus one upon T two. ठीक है, अब कैसे निकालेंगे, दस साल में दोगुनी हो रही है, ठीक है, तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो माइनस एक बटे दस। दस साल में दोगुनी हो रही है, कितने वर्ष में यह तीन गुनी हो जाएगी, यही तो पूछा है, कितने वर्ष में यह तीन गुनी हो जाएगी, तीन minus one upon T two. Clear है, दो में से एक जाएगा एक बटे दस और यहाँ पे बचेगा दो बटे टी टू, यानी कि आप देखें तो क्या होगा, एक बटे दस बराबर दो बटे टी टू, एक बटे दस, एक बटे दस बराबर दो बटे टी टू, टी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी बीस, बीस यानी कि बीस वर्ष। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से आपका राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? तो आज हम लोगों ने कितने सवाल किए, पंद्रह सवाल किए। I hope आप सभी को बहुत मज़ा आया होगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं आपके, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक आप सारे प्रीवियस ईयर लगा लेंगे एग्जाम तक तो आपको बहुत फ़ायदा रहने वाला है। आज हम लोगों ने ये जो प्रीवियस ईयर किया है ये हमारा 2018 का है, यूपी टेट का। ठीक है, 2018 के आज हमने 15 क्वेश्चन कर लिए। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बाकी के 15 क्वेश्चन भी कर लेंगे, इससे आपका 2018 का मैथ्स का पार्ट पूरा सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? और आखिरी में बता दूं आपको, एल टी ग्रेड का हमारा बैच चल रहा है, सिर्फ और सिर्फ सिक्स नाइन नाइन फीस हमको, आपको सिक्स नाइन नाइन में आपको ये बैच प्रोवाइड कराया जा रहा है। ठीक है, आपको वीडियो क्लास, नोट्स और सेक्शनल टेस्ट एंड ऑल सब कुछ मिलेंगे। आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइएगा। आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है आप हमें प्ले स्टोर से हमारा ऐप इंस्टॉल कीजिए और इन नंबर्स पे कॉल करके कोई भी क्वेरी आपकी उसको सॉल्व कर लीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए।